हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने Dainik Study Point YouTube channel में। और देखिए, आज एक बार फिर आपके लिए एक वीडियो लेकर आई हैं और इस वीडियो में ना जो क्वेश्चन रहेंगे ये है Haryana Gk के क्वेश्चन और ये कठिन प्रश्न रहेंगे, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, अगर आप Hssc के किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप इन कठिन प्रश्न वाली वीडियो को जरूर देखना, क्योंकि ये हर प्रकार के एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट रहेंगे, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, इसमें भी आपके लिए एक टेस्ट रहेगा और इसमें आपको थर्टी क्वेश्चन मिलेंगे, तो आप अपना टेस्ट लगाना और देखना कि आप इनमें से कितने सही कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। और आज का पहला क्वेश्चन है वह है, स्वास्थ्य आपके द्वार योजना आरंभ करने वाला देश का प्रथम राज्य कौन सा है? तो देखिए, इसमें ना हम आपको ओनली फाइव सेकंड का टाइम देते हैं, आप अपना आंसर सोच लेना, उसके बाद जो सही आंसर रहेगा वो बता दिया जाएगा, ठीक है। तो देखिए, स्वास्थ्य आपके द्वार योजना आरंभ करने वाला देश का प्रथम राज्य है वह है हरियाणा और इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, गो संरक्षण कानून पारित करने वाला देश का प्रथम राज्य कौन सा है? तो देखिए, ऑप्शन ए है राजस्थान, बी है हरियाणा, सी है बिहार और डी है इनमें से कोई नहीं। तो जो गो संरक्षण कानून पारित करने वाला देश का प्रथम राज्य है वह है हरियाणा और इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा का मुख्यालय किस जिले में स्थित है? तो देखिए, जो अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा का मुख्यालय है वह स्थित है गुरुग्राम में और इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा मुख्यालय की स्थापना कब की गई? तो देखिए, जो अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा है इसकी स्थापना कब की गई थी? तो ये की गई तीस नवंबर दो हज़ार पंद्रह को और इसमें ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में सर्वाधिक सड़कों की लंबाई वाला जिला कौन सा है? तो देखिए, हरियाणा में जो सर्वाधिक सड़कों की लंबाई वाला जिला है वह है भिवानी और इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा का सर्वोच्च उद्योग पुरस्कार कौन सा है? तो देखिए, हरियाणा का जो सर्वोच्च उद्योग पुरस्कार है वह है मुख्यमंत्री रत्न पुरस्कार और इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा की लेडी खली के रूप में किसे जाना जाता है? ऑप्शन ए है साइना नेहवाल, बी है ममता खर्व, सी है साक्षी मलिक और डी है कविता दलाल। तो देखिए, हरियाणा की जो लेडी खली के रूप में जाना जाता है वह जाना जाता है कविता दलाल को और इसमें ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में पुरातात्विक संग्रहालय किस जिले में स्थित है? तो देखिए, जो हरियाणा में पुरातात्विक संग्रहालय है वह स्थित है गुरु झज्जर में और इसमें ऑप्शन बी सही है, ठीक है। और देखिए, ये ना हरियाणा का सबसे बड़ा पुरातात्विक संग्रहालय है, तो साथ में आपको ये भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में गुलजारी लाल नंदा संग्रहालय किस जिले में स्थित है?
तो देखिए हरियाणा में जो गुलजारी लाल नंदा संग्रहालय है ये स्थित है कुरुक्षेत्र में और इसमें ऑप्शन ए सही है। ठीक है, और देखिए जो गुलजारी लाल नंदा है ये ना दो बार कार्यवाहक पीएम बने थे, तो साथ में आपको ये भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, बागवानी को बढ़ावा देने के लिए हरियाणा में कितने गांवों को जैविक गांव घोषित किया गया है? ऑप्शन ए है 120, बी है 140, सी है 130 और डी है 150। बताइए, ओनली फाइव सेकंड है आपके पास। तो देखिए जो बागवानी को बढ़ावा देने के लिए हरियाणा में 140 गांवों को जैविक गांव घोषित किया गया है और इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, रीजनल इंजीनियरिंग कॉलेज हरियाणा के किस जिले में स्थित है? तो देखिए जो रीजनल इंजीनियरिंग कॉलेज है ये हरियाणा के कुरुक्षेत्र में स्थित है और इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, बेनेटोन समूह की एक औद्योगिक इकाई हरियाणा के किस जिले में स्थित है? ऑप्शन ए है रेवाड़ी, बी है गुरुग्राम, सी है अंबाला, डी है पंचकुला। तो देखिए जो बेनेटाइन समूह की एक औद्योगिक इकाई है वह है गुरुग्राम में और इसमें ऑप्शन बी सही है। ठीक है, और देखिए ये कंपनी ना जो कपड़ा, जूता, बैग आदि बनाती है और ये वैश्विक स्तर पर इनकी सप्लाई करती है, तो साथ में आपको ये भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, ओखला बांध किस नहर पर बनाया गया? ए है भिवानी नहर, बी है गुरुग्राम नहर, सी है भाखड़ा नहर और डी है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो ओखला बांध है ये बनाया गया है गुरुग्राम नहर पर और इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, खनिज भंगुर के नाम से किस जिले को जाना जाता है? तो देखिए जो खनिज भंगुर के नाम से जाना जाता है वह जाना जाता है महेंद्रगढ़ जिले को और इसमें ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना भारत की पंद्रहवीं व हरियाणा की कौन सी जनगणना थी? तो देखिए जो भारत की 2011 की जनगणना थी ये भारत की तो पंद्रहवीं थी, लेकिन हरियाणा की कौन सी थी ये बताना है। तो देखिए हरियाणा की थी पांचवी जनगणना और इसमें ऑप्शन ए सही है। ठीक है, और देखिए जो 2021 में होगी वो भारत की होगी सोलहवीं जनगणना और हरियाणा की होगी छठवीं जनगणना, तो साथ में आपको ये भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक द्वितीय जनसंख्या किस जिले की है? तो देखिए जो सर्वाधिक द्वितीय जनसंख्या है वह है हिसार जिले की और इसमें ऑप्शन सी सही है। ठीक है, और देखिए सबसे अधिक पहले नंबर पर है तो वह है फरीदाबाद की, तो साथ में आपको ये भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, सबसे कम साक्षरता दर किस जिले की है? ए है मेवात, बी है पंचकुला, सी है सिरसा, डी है कैथल। तो देखिए जो सबसे कम साक्षरता दर है वह है मेवात जिले की और इसमें ऑप्शन ए सही है। ठीक है, और देखिए ये ना छप्पन परसेंट है, तो साथ में आपको ये भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में सबसे कम किस धर्म के अनुयायी हैं? तो देखिए हरियाणा में सबसे कम किस धर्म के अनुयायी रहते हैं? ए है जैन धर्म, बी है बौद्ध धर्म, सी है सिख धर्म और डी है इनमें से कोई नहीं।
तो देखिए जो सबसे कम धर्म के अनुयायी हैं ये है बौद्ध धर्म के और इसमें ऑप्शन बी सही है, ठीक है। और देखिए इनकी जो संख्या है वह है जीरो पॉइंट तीन प्रतिशत, तो साथ में आपको ये भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, सिद्धिदाता मंदिर हरियाणा के किस जिले में स्थित है? तो देखिए जो सिद्धिदाता मंदिर है ये है हरियाणा के फरीदाबाद में स्थित और इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, बांग्ला साहिब गुरुद्वारा किस जिले में स्थित है? ए है यमुनानगर, बी है गुरुग्राम, सी है रोहतक और डी है मेवात। देखिए तो जो बांग्ला साहिब गुरुद्वारा है ये है रोहतक में स्थित और इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, दाहिने हाथ का शंख किस लेखक की रचना है? ओनली फाइव सेकंड है आपके पास। तो देखिए जो दाहिने हाथ का शंख है ये रचना है गुलाम हुसैन शाह की और इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में पहला मोबाइल न्यायालय किस जिले में स्थापित किया गया? ए है रेवाड़ी, बी है मेवात, सी है करनाल, डी है पंचकुला। तो देखिए जो हरियाणा में पहला मोबाइल न्यायालय स्थापित किया गया है वह किया गया है मेवात में और इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, कल्लन खां का संबंध किस घराने से है? ए है ग्वालियर, बी है मेवात, सी है पानीपत, डी है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो कल्लन खां है इनका संबंध है वह है ग्वालियर घराने से और इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, मई 2015 को हरियाणा सरकार ने अपनी खेल नीति में किस खेल को शामिल किया? तो देखिए जो मई 2015 में हरियाणा की खेल नीति थी उसमें शामिल किया डिफ्लोलंपिक्स और इसमें ऑप्शन सी सही है। इस खेल को 2015 वाली खेल नीति में शामिल किया गया है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणवी गिद्दा किस नृत्य को कहा जाता है? ए है घूमर, बी है झूमर, सी है धमाल और डी है लूर। तो देखिए जो हरियाणवी गिद्दा कहा जाता है वह कहा जाता है झूमर नृत्य को और इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक हरियाणवी फिल्मों के निर्माता कौन है? तो देखिए जो सर्वाधिक हरियाणवी फिल्मों के निर्माता हैं वे है देवी शंकर प्रभाकर और इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक हरियाणवी फिल्मों के निर्देशक कौन हैं? तो देखिए जो सर्वाधिक फिल्मों के निर्देशक हैं वे हैं जयंत प्रभाकर और इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, इब्राहिम सूरी का मकबरा किस शैली में निर्मित है? ए है नागर शैली, बी है बाबर शैली, सी है पार्सियन शैली और डी है पश्चिमी शैली। तो देखिए जो इब्राहिम सूरी का मकबरा है ये है पार्सियन शैली में और इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, नूरी दरगाह किस जिले में स्थित है?
ए है करनाल, बी है गुरुग्राम, सी है रोहतक, डी है पानीपत। तो देखिए जो नूरी दरगाह है ये स्थित है करनाल जिले में और इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, केला एवं सेब का अग्रणी उत्पादक जिला कौन सा है? ए है फरीदाबाद, बी है फतेहाबाद, सी है गुरुग्राम और डी है मेवात। तो देखिए जो केला एवं सेब का अग्रणी उत्पादक जिला है वह है फतेहाबाद और इसमें ऑप्शन बी सही है। ठीक है, और देखिए आज के जो क्वेश्चन है ये है, पहला क्वेश्चन है, पूर्वी कृषि क्षेत्र का क्षेत्रीय अनुसंधान केंद्र हरियाणा में कहाँ स्थित है? ए है झज्जर, बी है करनाल, सी है पंचकुला, डी है फरीदाबाद। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको बताना है। और दूसरा क्वेश्चन है, निम्न में से दयालदास का प्रसिद्ध ग्रंथ कौन सा है? ए है विचार प्रकाश, बी है हर्षचरित्र, तीन है कादम्बरी और चार नंबर पर है प्रियदर्शनी। तो देखिए इस क्वेश्चन का आंसर भी आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। और देखिए इन दोनों क्वेश्चन के आंसर ना आपको एक ही कमेंट में करने हैं और आपका स्कोर कितना बना थर्टी में से तो वह भी बता देना है। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स हमारी वॉल्यूम कम रहती थी, इस कारण मैंने ये वीडियो डालना बंद कर दिया था, लेकिन अब मुझे बताना कि क्या मेरी वॉल्यूम सही है। अगर सही रहेगी तो आगे से कंटिन्यू रखेंगे। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड्स ये थी आज की हमारी वीडियो। इसे लाइक करना, शेयर करना और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन के बटन को भी दबा लेना ताकि हम कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप ही के पास आए। Thank you.